Hi guys, I'm back again with a new topic that is PLANNING COMMISSION. तो आज हम पढ़ेंगे PLANNING COMMISSION के बारे में कि किस तरह से हमने प्लानिंग करी, किस तरह से हमारा डेवलपमेंट हुआ हमारे देश का और कौन-कौन सी कमेटीज़ आई थी जिन्होंने हमें एडवाइस किया था। तो पहले अगर हम 1940s में जाएँ तो हम देखेंगे कि चार कमिटीज़ आई थी, Gadgil committee, Khareghat committee, Krishnamacharya committee और सरिया COOPERATIVE COMMITTEE, जिसमें से खेराघाट और कृष्णमाचार्य कमेटी जो थी वो एग्रीकल्चर के लिए थी। और यहाँ पर सेंटर ने बहुत इम्पॉर्टेंट रोल प्ले किया और सेंटर ने क्या बोला कि हम तो इम्पॉर्टेंट प्लानिंग कर ही रहे हैं, उसके साथ-साथ स्टेट को भी इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करना चाहिए। तो इन्होंने क्या करा, इन्होंने क्या खुला छूट दे दी थी? नहीं, इन्होंने कुछ कंट्रोल किया और लाइसेंसिंग पर भी ध्यान दिया और इन्होंने बोला कि हम सारे सेक्टर्स में बैलेंस डेवलपमेंट करेंगे। ओके, अब हमारे मेजर ऑब्जेक्टिव्स क्या थे PLANNING COMMISSION के? तो मेजर ऑब्जेक्टिव्स तो ये थे कि हमें फ्यूचर इंडिया बहुत अच्छा करना है, उसके लिए हमें बेस तैयार करना है, फाउंडेशन तैयार करना है और इसके लिए हमें चाहिए नेशनल प्लानिंग कमेटी जिसकी रिपोर्ट्स हम लोगों को देखनी होगी, क्योंकि हमें लार्ज स्केल पर सोशल और इकोनॉमिक डेवलपमेंट कराना है, मॉडर्न साइंस और टेक्नोलॉजी में इम्प्रूवमेंट करना है। ये हमारे बेसिक ऑब्जेक्टिव्स थे। आई होप आपको ये क्लियर होगा। अब इसके तीन इंपॉर्टेंट फीचर्स आप देख लो, वैसे कुछ देखने वाली बात नहीं है, बिल्कुल सेम सेम है कि इकोनॉमिक और सोशल प्लानिंग पर ध्यान देना है, यूनियन और स्टेट्स के बीच में कॉपरेशन होना चाहिए वॉलंटरी बेसिस पे, और वेलफेयर स्टेट की बात करनी है। 1950 में PLANNING COMMISSION आया था सोशल और इकोनॉमिकल ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्टिव्स को पूरा करने के लिए। तो जो पहला PLANNING COMMISSION था वो किसकी बात करता था? सोचो सोचो, वो बात करता था एग्रीकल्चर के बारे में, क्योंकि उस टाइम पे हम एग्रीकल्चर बेस्ड इकोनॉमी थे। अब आते हैं हम सेकंड फाइव ईयर प्लान पे। सेकंड फाइव ईयर प्लान ने सोचा चलो हम इंडस्ट्रीज़ की तरफ मूव करते हैं और इंडस्ट्रीज़ में प्रोडक्शन बढ़ाते हैं, इन्वेस्टमेंट बढ़ाते हैं और एम्प्लॉयमेंट बढ़ाते हैं। ठीक है, अब इसके बाद आया sixth five year plan. Sixth five year plan मतलब थर्ड आया, फोर्थ आया, फिफ्थ आया, ये तीनों इंडस्ट्रीज़ के ऊपर काम कर रहे थे, बट ये इतना कुछ चेंज नहीं कर पाए, इतना कुछ चेंज नहीं ला पाए। तो जो सिक्स्थ आया था उसने स्ट्रक्चरल ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ इकोनॉमी की बात कही। उसने बोला कि इकोनॉमी के स्ट्रक्चर में चेंज करो, उसमें अनएम्प्लॉयमेंट हटाओ, पॉवर्टी ख़त्म करो, स्टैंडर्डाइजेशन करो। उन्होंने ये बात बोली।
फिर 1991 में 1992 तक हमारा इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन चल रहा है, फिर भी बहुत इश्यूज आ रहे हैं। सेल्फ एम्प्लॉयमेंट नहीं, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट ज़्यादा हो रही है, प्रो प्राइवेट सेक्टर्स हैं, फॉरेन इन्वेस्टमेंट का प्रमोशन हो रहा है और नियो इम्पायरलिज्म, ये इश्यूज बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। तो हम लोगों ने बोला अब हमें इंडिकेटिव प्लानिंग पर ध्यान देना चाहिए। एट्थ फाइव ईयर प्लान में ओपन इकोनॉमी की बात हुई, इकोनॉमी को खोल दिया गया। और नाइन्थ फाइव ईयर प्लान में बोला गया कि हमें इकोनॉमिक ग्रोथ को अटेन करना है, पॉवर्टी ख़त्म करनी है, एम्प्लॉयमेंट जनरेट करना है और इनइक्वालिटी को हटाना है, जो हम पहले भी पढ़ चुके हैं। बेसिकली आपको ये सारे फाइव ईयर प्लान्स याद नहीं होने चाहिए, बट आपको पता होना चाहिए कि पहले वाला एग्रीकल्चर के लिए बेस था, दूसरे वाला इंडस्ट्री के लिए बेस था, सिक्स वाले ने क्या बोला, एट्थ वाले ने क्या बोला, थोड़ा थोड़ा एक आइडिया रहना चाहिए। फिर 1950 में कैबिनेट रिजोल्यूशन से हम नेशनल PLANNING COMMISSION लेकर आए, जो कि एक एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी थी और एक नॉन स्टैट्यूटरी बॉडी थी। ये एक एग्जीक्यूटिव बॉडी थी जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को एडवाइस करती थी। अब इसमें बहुत इशू आने लग गए। फाइनेंस कमीशन की जो पावर्स थी उनको छीन लिया गया और ये वाली बॉडी जो थी वो इतनी अकाउंटेबल नहीं थी। फिर हमने न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी लेकर आए, जहाँ पर हमने बोला कि हम मार्केट इकोनॉमी को एक्सपेंड करेंगे। और टेंथ फाइव ईयर प्लान में हमने सेंट्रल मिनिस्टर्स के जो प्रोग्रेस थे उनको मॉनिटर करना स्टार्ट कर दिया। ठीक है, 2015 में नीति आयोग बन गया, क्योंकि PLANNING COMMISSION इतना रेलिक्टेंट हो चुका था, वो इतना चेंज नहीं हो पा रहा था कि हमने <clears throat> उसको हटा के एक थिंक टैंक स्टार्ट किया जिसका नाम था नीति आयोग। तो आप समझ रहे हो कि हमने PLANNING COMMISSION से स्टार्ट किया, जिसमें हमने एग्रीकल्चर और इंडस्ट्रीज़ पे ध्यान दिया, फिर हमने स्ट्रक्चरल चेंज की बात करी, फिर हमने न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी में मार्केट इकोनॉमी की, ओपन मार्केट की, ओपन इकोनॉमी की बात करी और फिर हमने धीरे धीरे क्या करा, नीति आयोग का स्टैब्लिशमेंट करा, जब हमें लगा कि हाँ ये ये जो बॉडी है इतनी। अब आते हैं CAPITAL MARKET पर। तो दो तरह के मार्केट होते हैं, CAPITAL MARKET और मनी मार्केट। CAPITAL MARKET एक साल से ज़्यादा के लिए होता है, पर जो मनी मार्केट होता है वो एक साल से कम के लिए होता है। स्टार्टिंग में banks are not able to invest in CAPITAL MARKET, तो उन्होंने सोचा क्या करें, तो उन्होंने प्रोजेक्ट को फाइनेंस कराना स्टार्ट कर दिया। इसके लिए उन्होंने बहुत सारे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस भी बनाए, जैसे ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, जिसने बोला इडबी और सिडबी को मर्ज कर दो क्योंकि ये पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स हैं। आईसीसीआई और आईसीआईसीआई बैंक को मर्ज कर दो और बना दो ऑल इंडिया डेवलपमेंट बैंक। तो अब तुम्हें प्रोजेक्ट फाइनेंसिंग की टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। नरसिम्हा कमेटी जो थी उसने भी मर्जर की बात करी, बट इससे कोई फ़ायदा नहीं हुआ। फिर हमने बनाए डेवलपमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस जो डेवलपमेंट के लिए पैसे देते हैं, specialised financial institution, investment institution. Investment institution का सबसे बड़ा एग्जाम्पल है एलआईसी, क्योंकि एलआईसी जो है ना वो गवर्नमेंट इंश्योरेंस कंपनी तो है, ऊपर से वो गवर्नमेंट के सिक्योरिटीज़ को भी खरीद सकता है और खरीदता है।
हमने स्टेट लेवल पे भी स्टेट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस बनाए, जिसमें स्टेट फाइनेंशियल कॉरपोरेशन और स्टेट इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन आता है। बैंकिंग सेक्टर में हमने 74 परसेंट एफ को अलाउ किया। इंश्योरेंस कंपनी बनाई 1956 में और 1970 में। सिक्योरिटी मार्केट को स्टैब्लिश करा सेबी ने। म्यूचुअल फंड्स बनाए आरबीआई और सेबी ने। क्वाजी रेगुलेटरी बॉडीज बनाई गई नबार्ड, सिडबी, एनएचबी और सेंट्रल मिनिस्ट्री थी हमारी मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस। अब आते हैं financial regulation, financial sector legislative reforms commission. देखो ये इंपॉर्टेंट नहीं था इतना ऊपर वाला, मैंने आपको समझा दिया बिकॉज़ मतलब रीड आउट कर दिया, क्योंकि ये सिर्फ एक नेम है और ये इतना क्वेश्चन एग्जाम में आता भी नहीं है, ठीक है। तो अब है फाइनेंशियल रेगुलेशन, फाइनेंस को रेगुलेट करना, इसके लिए भी कमेटी आई थी बी एन श्री कृष्णा कमेटी। इन्होंने यूनिफाइड फाइनेंशियल एजेंसी बनाने की बात कही, फाइनेंशियल रिड्रेसल एजेंसी को बनाने के लिए बात कही और फाइनेंशियल सेक्टर अपेलेट ट्रिब्यूनल को बनाने के लिए बोला। CAPITAL MARKET देख रहे हैं और उसमें SHARES ना देखें, ऐसा हो नहीं सकता। तो SHARES दो तरह के होते हैं, इक्विटी SHARES और प्रेफरेंशियल SHARES। जो इक्विटी SHARES होते हैं आप इनको सेकेंडरी मार्केट में ट्रेड कर सकते हो और इक्विटी SHARES में आपको वोटिंग राइट्स मिल जाते हैं, पर प्रेफरेंशियल शेयर में आपको वोटिंग राइट्स नहीं मिलते। तो जिसमें आपको वोटिंग राइट्स नहीं मिलते, तो जब भी आपका लिक्विडेशन होता है, आपकी कंपनी वाइंड अप होती है, तो उसमें प्रेफरेंस उस कंपनी को ज़्यादा दिया जाता है, ठीक है। इक्विटी में आप रिडम्पशन नहीं कर सकते, प्रेफरेंशियल में आप रिडम्पशन कर सकते हो। ये तो था सिंपल सा आपका। अब आता है स्टॉक मार्केट ऑफ इंडिया, जिसमें आता है Bombay Stock Exchange. Bombay Stock Exchange 1875 में बना था और ये सबसे पुराना है एशिया में, जिसमें 5000 कंपनी को लिस्ट किया गया है। और ये एक इंडेक्स जारी करता है जिसका नाम है सेंसेक्स, मीन्स सेंसिटिविटी इंडेक्स। ये कंपनी के बिहेवियर देखता है, ग्रोथ देखता है और शेयर देखता है। इसमें फ्री फ्लोट मार्केट कैपिटलाइजेशन निकालते हैं हम, current year upon base year into hundred. Okay, अब कैसे प्रोसेस होता है? कंपनी जाती है राइटर के पास कि प्लीज़ मेरे शेयर निकाल दो। राइटर कहता है ठीक है, इनिशियल पब्लिक ऑफर करो, लोगों को ऑफर करो अपने SHARES को। किस किस को ऑफर करोगे? क्वालिफाइड इन्वेस्टर्स को, रिटेल इन्वेस्टर्स को और फॉरेन इन्वेस्टमेंट इंस्टीट्यूशंस को, ठीक है। अब इसमें initial public, initial public offer भी आता है, फॉलो अप पब्लिक ऑफर भी आता है, कुछ राइट्स इशू भी आते हैं और प्रेफरेंशियल इशू भी आते हैं, ठीक है।
अब आते हैं कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो हमें ध्यान रखनी चाहिए। बुल बुल कौन होता है? वो बुल एक ऑप्टिमिस्टिक पर्सन होता है। बुल स्टॉक क्या होता है? जब प्राइसेस इंक्रीज होते हैं तो उसको बोलते हैं बुल स्टॉक। बुलिश मार्केट क्या होता है? जब स्टॉक एक्सचेंज इंडेक्स बढ़ रहा होता है। बियर कौन होता है? एक पेसिमिस्ट इन्वेस्टर जो इन्वेस्ट करना नहीं चाहता। और बियर मार्केट क्या होता है? जब आपका सेंसेक्स गिरता है तो उसको हम बियर मार्केट बोलते हैं। I hope this is clear to you. आज आज इसके साथ साथ मैं आपको कुछ और चीज़ें बता देती हूँ। जैसे मार्केट के बारे में लिखा हुआ है कि मार्केट इकोनॉमी लॉन्ग टर्म के लिए होती है, but shorter than capital market, ये ध्यान रखना आप, ठीक है। और इसमें shares भी आते हैं, सिक्योरिटीज़ भी आते हैं। shares और सिक्योरिटीज़ इक्विटी मार्केट का हिस्सा है, बट बॉन्ड्स और डिबेंचर्स डेट मार्केट का हिस्सा है। और डेट में आपको वोटिंग राइट्स नहीं मिलते हैं, इसको सेबी कंट्रोल करता है, ठीक है। प्राइमरी और सेकेंडरी क्या होते हैं? आपने सुना होगा प्राइमरी मार्केट, सेकेंडरी मार्केट। क्या है ये primary secondary market? Primary market मतलब जब कंपनी ने आपका इनिशियल पब्लिक ऑफर को इशू किया और उसको किसी पार्टी ने खरीद लिया तो वो होता है प्राइमरी। बट जिस पार्टी ने उसको खरीदा था उसने उसको फिर आगे बेच दिया तो वो होता है आपका सेकेंडरी, ठीक है। और ये इंडस्ट्रियल पॉलिसी 1956 का थोड़ा सा बताया हुआ था कि पूरी पावर गवर्नमेंट के हाथ में थी इस टाइम पे। और यहाँ पे महालनोबिस प्लान बहुत फेमस था जो कि एक सोशलिस्ट पैटर्न पे बेस्ड था और लाइसेंस राज चल रहा था कि आपको अगर कोई भी इंडस्ट्रीज़ को सेटअप करना है तो गवर्नमेंट की परमिशन लेनी होगी, ठीक है। SMALL SCALE INDUSTRY, ये भी कुछ आपके एक्स्ट्रा टॉपिक्स हैं। SMALL SCALE INDUSTRY 1955 में बनी थी कार्वे कमेटी के रिकमेंडेशन से और इसकी अपर लिमिट वन करोड़ थी। अब आते हैं मेक इन इंडिया के बारे में। मेक इन इंडिया 2014 में आया था, जो डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर्स को बढ़ाने की बात करता है, एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंडेक्स की बात करता है, इंफ्रास्ट्रक्चर, लॉजिस्टिक और फाइनेंस की बात करता है, टेक्सटाइल सेक्टर में, लेदर सेक्टर में, फुटवियर, फर्नीचर, एग्रीकल्चर, इलेक्ट्रॉनिक्स, इनकी बहुत डिमांड है, आप इनको बढ़ा सकते हो, ठीक है। अब आते हैं बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949। 2020 में इसको अमेंड किया गया है, तो इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है थोड़ा सा। और इसमें क्या हुआ है, कोऑपरेटिव बैंक्स और कंट्रोल ऑफ आरबीआई पे मेजर डिसीजन लिया गया है। इसमें बोला है कि अगर आपका रिक्रूटमेंट होगा ना तो वो कुछ क्वालिफिकेशन के बेसिस पर होगा। आपको सीईओ को अपॉइंट करना होगा और सीईओ को अपॉइंट करने के लिए बैंक की परमिशन लेनी होगी। ऑडिट भी आप आरबीआई की गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग ही करोगे, ठीक है। अब इन्होंने कमर्शियल और कोऑपरेटिव का डिफरेंस आप लोग देख लो एक बार। कमर्शियल बैंक्स बैंक की सर्विस प्रोवाइड करते हैं, कोऑपरेटिव बैंक की भी सर्विस प्रोवाइड करते हैं और एक मैनुअल सर्विस भी प्रोवाइड करते हैं। कमर्शियल बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 के अकॉर्डिंग गवर्न होता है, cooperative cooperative societies act 1965 के अकॉर्डिंग गवर्न होता है। कमर्शियल बहुत बड़ा होता है, कोऑपरेटिव थोड़ा छोटा होता है। कमर्शियल का मेन एम प्रॉफिट मोटिव का होता है और कोऑपरेटिव का मेन एम सर्विसेज का होता है, ठीक है।
जो COOPERATIVE मनी, जो COOPERATIVE बैंक होते हैं वो पैसा रेज कर सकते हैं आरबीआई के अप्रूवल से। इसमें सेक्शन 45 को अमेंड किया गया है और बोला है कि अगर हमें रिकंस्ट्रक्शन, अरे अगर हमें रिकंस्ट्रक्शन करना है तो हमें बिना मोरेटोरियम के हम रिकंस्ट्रक्शन नहीं कर सकते। अब आता है कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। ये बहुत सुना होगा आपने। ये आपको इस, इसको हम कॉरपोरेट कंसाइंस या कॉरपोरेट सिटीजनशिप भी बोलते हैं। ये रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कॉरपोरेट सेक्टर की कि वो एनवायरनमेंट की तरफ या सोशल वेलबींग के लिए कुछ करें। और इंडिया में 2013 में इसको मैंडेटरी कर दिया गया था। एजुकेशन पर्पस के लिए, पॉवर्टी के लिए, इक्वालिटी के लिए, स्लम के बेनिफिट के लिए, रिलीफ के लिए और एनवायरनमेंट के लिए। इसका नेटवर्थ रुपीज़ 500 करोड़ का, टर्नओवर 1000 करोड़ का होना चाहिए और उनको 2% का प्रॉफिट देना होगा। अब ये यहाँ पे जो लोग हैं वो रिसर्च और डेवलपमेंट के लिए भी क्या करते हैं, इन्वेस्ट करते हैं। I hope ये आपको क्लियर होगा। आज के लिए इतना ही। We will see you soon. Bye bye. Vande Mataram. जय हिंद।